यही कारण होता है कि हम foundation चूज़ करते हैं कि हमें foundation लगाना चाहिए है या फिर रिंकल्स है, पिंपल्स है, बहुत सारे डार्क स्पॉट्स हमारे स्किन में इतनी सारी प्रॉब्लम्स आती Hello guys, welcome back my channel.
चाहिए। कि हमारा है तो क्यों है?
मैं हूँ दीपिका, Deepika Vlogging से। और कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम skincare में आज हम फिर से एक टॉपिक लेके आए हैं जो है foundation के बारे में। क्या हमें डेली skincare में डेली जब हम क्रीम चॉइस करते हैं तो क्या foundation सही रहता है? अभी बहुत सारी लड़कियां, बहुत सारे गर्ल्स ऑफिस जाती हैं और बहुत सारे कॉलेज जाते हैं, स्कूल जाते हैं, तो उसमें बीबी क्रीम ले या सीसी ले या फिर foundation ले, इसके बारे में वीडियो मैंने पहले ही आप लोगों को दे दी है। लेकिन आज बात करेंगे क्या foundation ठीक रहेगा हमारे स्किन के लिए डेली के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि आजकल हम foundation को ज़्यादा चॉइस क्यों कर लेते हैं, हमारी चॉइस foundation क्यों होती है? क्योंकि हमारे स्किन में बहुत से अलग-अलग तरह के प्रॉब्लम देखे जा रहे हैं। जैसे बहुत से स्किन में आप पिंपल्स देखोगे, बहुत से स्किन में पिगमेंटेशन देखोगे, बहुत से स्किन में डार्क स्पॉट्स वगैरह देखोगे। तो सबसे पहले ये बात करते हैं कि हमारे स्किन में इतनी सारी प्रॉब्लम्स आती क्यों हैं और हमें इसे कैसे skincare में मेंटेन करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि स्किन प्रॉब्लम आती कैसी है। तो अभी के जो लाइफस्टाइल की बात करूँ मैं, तो अभी इतना बिजी लाइफ चल रहा है सभी के कि किसी भी तरह के ख्याल नहीं रख सकते हैं हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर के लिए, हमारी बॉडी के लिए। में हम अपने स्किन की केयर नहीं कर पाते हैं। आजकल इतना ज़्यादा बिजी लाइफ चलता है सभी का कि अपने स्किन की बिल्कुल भी केयर नहीं कर पाते हैं और जिसके कारण हमारे स्किन के प्रॉब्लम्स की जो लेयर है वो बढ़ते जाते हैं। अगर हमारे स्किन में पिगमेंटेशन है या फिर रिंकल्स है, पिंपल्स है, बहुत सारे डार्क स्पॉट्स वगैरह है, तो हमें अपनी स्किन की केयर करनी चाहिए, जो हम करते नहीं हैं क्योंकि टाइम ही नहीं है। इसके कारण हमारे स्किन में और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ जाते हैं। यही कारण होता है कि हम foundation चूज़ करते हैं कि हमें foundation लगाना चाहिए, क्योंकि foundation हमारे स्किन की जितनी प्रॉब्लम है उसे छुपा देती है, साथ ही हमारे स्किन में और भी अच्छा ग्लो ले आता है। हमारे स्किन मेकअप से हमारा जो फेस है वो और अच्छा लगने लग जाता है। हमें अपने स्किन के प्रॉब्लम्स को दिखाने में शर्म आती है, जिसके कारण हमें foundation लेना पड़ता है। यहीं पे मैं एक बात और भी बता दूं कि अगर हम बीबीसीसी क्रीम ले रहे हैं डेली में, तो बीबीसीसी का ज़्यादा नुकसान नहीं है। foundation लगाने से हमारे स्किन में निखार आ जाता है, मेकअप का ग्लो आ जाता है, लेकिन फ़ायदे के साथ साथ नुकसान भी होता है जो सभी को नहीं पता होता है। सबसे पहले नंबर में मैं बात करती हूँ कि अगर आप foundation लेना चाहते हो, foundation को अगर आप चूज़ कर रहे हो, तो सबसे फर्स्ट नंबर में आपको एक अच्छा ब्रांड का आपको foundation लेना चाहिए। अगर आप डेली foundation लगा भी रहे हो, सबसे पहले मैं कि आपको सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप foundation डेली में लो। अगर आपको लेना है तो डेली में बीबीसीसी आप ले सकते हो, वो किसी भी ब्रांड का, अच्छे ब्रांड का होना चाहिए।
और अगर आप foundation ले रहे हो तो foundation को अगर विदाउट प्राइमर आपने यूज़ किया तो आपके स्किन पे बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। foundation लगाने से हमारे स्किन के जो ओपन पोर्स है वो भी बंद हो जाती है और हमारे स्किन सांस नहीं ले पाती है, जिसके कारण हमारे स्किन में और प्रॉब्लम होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके बाद foundation अगर हम डेली लगा रहे हैं तो क्या होता है कि skincare नहीं कर पाते हैं। मॉर्निंग में, नाइट में हमें skincare करके ही आपको कहीं जाना है, करके ही आपको foundation लगाना है, या फिर नाइट में हम सोते हैं तो हमें skincare करके सोना चाहिए, जो हम बिल्कुल भी नहीं करते हैं और इसी गलती के कारण और प्रॉब्लम्स बढ़ जाते हैं। इसीलिए हमें लाइट क्रीम लगानी चाहिए जो बीबीसीसी में हम लगा सकते हैं, क्योंकि उसकी जो टेक्सचर होती है ज़्यादा हाई कवरेज नहीं देती है, बहुत लाइट फिनिश देती है, तो बीबीसीसी लगा सकते हैं। foundation का यही नुकसान है, अगर foundation हम डेली लगाते हैं तो हमारे स्किन में अगर प्रॉब्लम नहीं है तो आने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर हमारे स्किन में पिंपल्स नहीं है तो डेली डेली foundation लगाने से हमारे स्किन में पिंपल्स आने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं, रिंकल्स आने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। और अगर हमारी एज कम है तो foundation के वजह से हमारी एज ज़्यादा भी लग सकती है अगर हम डेली foundation लगाते हैं तो। तो अगर आप डेली foundation लगा रहे हो तो सावधान हो जाइए, क्योंकि डेली foundation लगाना हमारे स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। वो हमारे स्किन के लिए नुकसान पहुंचा सकता है, हमारे स्किन पे किसी भी तरह की एलर्जी हो सकती है, हमारे स्किन पे किसी भी तरह की खुजली हो सकती है, Side Effects हो सकते हैं। तो हमें डेली foundation नहीं लगाना, हमें डेली foundation को अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको पार्टी में जाना है, शादी में जाना है, तभी आप हाई कवरेज का foundation लो। अगर आप डेली में चाहते हैं तो किसी भी अच्छे ब्रांड का आप बीबीसीसी ले सकते हैं। बीबीसीसी ले भी रहे हैं या फिर foundation लेना ही चाहते हो तो किसी अच्छे ब्रांड का आप चूज़ कीजिए, जिससे कि आपके स्किन में किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना हो। और अगर आप बीबीसीसी ले रहे हो या फिर foundation ले रहे हो तो आपको नाइट में एंड मॉर्निंग में आपको एक रूटीन बनाना है अपनी skincare की कि आपको skincare करना ही है। विदाउट skincare किए आपको नहीं सोना है या फिर skincare किए बिना आपको कोई भी foundation नहीं लगाना है। और अगर आप foundation लगा भी रहे हो तो सबसे पहले आपको लगाना है प्राइमर। अगर आपने बिना प्राइमर का foundation लगा लिया तो आपके स्किन पे Side Effects 100% होंगे। और अगर आप foundation लगा रहे हैं तो सावधान हो जाइए, skincare के साथ ही आप foundation लो। गाइस, आज की video foundation के ऊपर थी कि आपको foundation लगाना है तो कैसे लगाना है और foundation डेली लगाने से हमारे स्किन में किस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। I hope ये video आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा हो। तो अगर ज़रा सा भी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। अगर मेरे चैनल पर न्यू आए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, बेल आइकन घंटी को साथ ही प्रेस करके जाना, जिससे मेरे द्वारा बनाई गई video सबसे पहले आपको मिले। आज के लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।